ज़िंदगी तो अपने दम पर जी जाती है, दूसरों के कंधे पे तो सिर्फ जनाजे उठाए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये विचार है उस वीर सपूत शहीद आज़म भगत सिंह का, जिसकी आज बर्थ एनिवर्सरी है। वो भगत सिंह जो हम सब युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत हैं, जो जीवन के अंतिम क्षणों में भी पुस्तक को हाथ में लिए हुए था और मानो आने वाली नस्लों को ये संदेश दे रहा था कि जियो ऐसे कि कल मरना है और सीखो ऐसे कि हमेशा यहीं रहना है। जी हाँ दोस्तों, सीखने की इसी चाह को जिंदा रखते हुए June 2019 में हुआ N T U G C NET Hindi का जो एग्ज़ाम था उसको हम हल करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहला प्रश्न है, देखिए, हिंदी पर सामासिक संस्कृति के वहन का दायित्व संविधान के किस अनुच्छेद में निर्धारित है? विकल्प हैं 343, 348, 349 और 351। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर 4, 351, क्योंकि सामासिक संस्कृति के वहन का दायित्व जो है वो कहाँ पर है? संविधान के अनुच्छेद 351 में, जहाँ पर हिंदी भाषा के विकास के निर्देश दिए गए हैं, उसके अंतर्गत ये चीज़ आती है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी बोली राजस्थानी की नहीं है? तो राजस्थानी की जो बोली नहीं है देखिए वो है, विकल्प है देखिए मेवाती, मंडियाली, मारवाड़ी और मेवाड़ी। तो इनमें से जो राजस्थानी की नहीं है वो है विकल्प नंबर 2 मंडियाली। अगला प्रश्न देख लेते हैं, तौलिया मूलतः किस भाषा का शब्द है? तो देखिए जो तौल, तौलिया जो शब्द है वो किसका है? उर्दू, हिंदी, पुर्तगाली या फिर तुर्की। तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर 3 पुर्तगाली। तो देखिए इस तरीके का प्रश्न हमेशा पूछा जाता है, जून में भी पूछा गया था और उसके बाद दिसंबर 19 में भी ऐसा ही प्रश्न पूछा गया था कि किस भाषा का शब्द है। तो इसको हमने देखना है ज़रूर, जो भी प्रमुख प्रमुख भाषा हैं, चाहे अरबी हो गया, फारसी हो गया या फिर तुर्की हो गया, पुर्तगाली हो गया, यहाँ से प्रश्न बनता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान की 8वीं अनुसूची में है? तो देखिए नेपाली, कांगड़ी, राजस्थानी या फिर गोंडवी। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर 1 नेपाली। तो नेपाली हमारी संविधान की 8वीं अनुसूची में शामिल है। क्लियर है। अगला जो प्रश्न है देखिए, जैसे पुराना चावल ही बड़े आदमियों के खाने योग्य समझा जाता है, वैसे ही अपने समय से कुछ पुरानी पड़ी हुई परंपरा के गौरव से युक्त भाषा ही पुस्तक रचने वालों के व्यवहार योग्य समझी जाती थी।
रामचंद्र शुक्ल का उपयुक्त कथन हिंदी साहित्य का इतिहास के आदिकाल के किस प्रकरण में है? तो देखिए प्रकरण एक है, प्रकरण दो है, प्रकरण तीन है या फिर प्रकरण चार हैं। तो जो रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास है उसके प्रकरणों के बारे में भी हमें थोड़ी सी जानकारी होनी चाहिए। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा प्रकरण नंबर चार। ठीक है, विकल्प नंबर चार। प्रश्न नंबर छः देख लेते हैं। अपभ्रंश के जो नमूने हमें पद्यों में मिलते हैं वे उस काव्य भाषा के हैं जो अपने पुरानेपन के कारण बोलने की भाषा से कुछ अलग बहुत दिनों तक आदिकाल के अंत क्या उसके पीछे तक पोथियों में चलती रही। उपर्युक्त कथन किसका है? राहुल सांकृत्यायन, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, नामवर सिंह। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल, विकल्प नंबर दो। अगला प्रश्न है, सखी पिया को जो मैं न देखूं तो कैसे काटूं अंधेरी रतियां, उपयुक्त काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? विद्यापति, नरपति नालह, अमीर खुसरो या फिर भट्ट केदार। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा अमीर खुसरो का। अगला प्रश्न देख लेते हैं हम। माई न होती बाप न होते कर्म न होते काया, हम नहीं होते तुम नहीं होते कौन कहाँ ते आया। चंद न होता सूर न होता पानी पवन मिलाया, शास्त्र न होता वेद न होता कर्म कहाँ ते आया। तो उपयुक्त काव्य पंक्तियाँ किस कवि की हैं? तो देखिए कबीर, नामदेव, रैदास या फिर मलूकदास। तो ये जो पंक्तियां हैं ये नामदेव की पंक्तियां हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। तुलसी की विलक्षण प्रतिभा इस बात में है कि उन्होंने भक्त और रचनाकार की भूमिकाओं का एक साथ सफल निर्वहन किया। भक्त मूलतः दैवी शक्ति के किसी स्वरूप में आस्था रखता है, जबकि रचनाकार अपनी आस्तिकता नास्तिकता के बाद एक मूलतः ऐहिक या धर्मनिरपेक्ष कर्म में प्रवृत्त होता है। तुलसीदास के विषय में उपयुक्त कथन किस साहित्य इतिहासकार का है? रामस्वरूप चतुर्वेदी, रामशंकर शुक्ल रसाल, गणपति चंद्र गुप्त या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो देखिए ये जो पंक्तियां हैं ये हैं रामस्वरूप चतुर्वेदी की। ठीक है, तो इनका जो इतिहास था देखिए संवेदना का इतिहास, ठीक है, और उसमें इन्होंने ये बात कही हुई है। तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इतिहास पढ़ना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, हजारी प्रसाद द्विवेदी का उतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन जो डॉक्टर नगेंद्र वाला उपन्यास है वो हमारे पास होना वो भी ज़रूरी है। तो दो तीन इतिहास की पुस्तकें हमें अपने पास रखनी बेहद ज़रूरी है इस तरीके के प्रश्नों को समझने के लिए। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कवि कृष्ण भक्ति धारा के कवियों में शामिल नहीं है? नाभादास, नंददास, हरिदास या फिर ध्रुवदास। तो देखिए कृष्ण भक्त जो कवि थे इनमें से वो दूसरा, तीसरा और चौथे ये तो थे, लेकिन पूछा ये गया है कि कौन से इसमें शामिल नहीं है। तो ये थे नाभादास, तो ये थे राम भक्त कवि। ठीक है, ये हिंदी के प्रधान आचार्यों में माने जाते हैं और इनका भाषाभूषण अलंकार ग्रंथ एक बहुत ही प्रचलित पाठ्य ग्रंथ रहा है।
रामचंद्र शुक्ल ने उपयुक्त बात किस रीतिकालीन कवि के विषय में कही है? विकल्प हैं मतीराम, देव, महाराज जसवंत सिंह या फिर पद्माकर। तो देखिए भाषा भूषण अलंकार ग्रंथ ये किसका था? ये था महाराज जसवंत जसवंत सिंह का। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर तीन। प्रश्न नंबर बारह देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सी रचना अग्रदास की नहीं है? तो देखिए सीधा सा प्रश्न पूछा गया है, टू द पॉइंट प्रश्न पूछे जा रहे हैं। ध्यान मंजरी, कुंडलिया, राम ध्यान मंजरी या फिर रूप मंजरी। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर चार, रूप मंजरी। तो ये अग्रदास की रचना नहीं है। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, यदि प्रबंध काव्य एक विस्तृत वनस्थली है तो मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता है। बहुत बार ये पंक्ति पूछी गई है परीक्षा में, तो ये बिहारी के संबंध में कही गई है। एक बात तो हमें यहाँ से ये बारी क्लियर हो जाती है कि किसके संबंध में कही गई है, ठीक है, और किस आलोचक का है, ये तो प्रश्न हमारा है ही है। तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, हजारी प्रसाद द्विवेदी है, श्याम सुंदर दास या फिर नंद दुलारे वाजपेयी। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कही है बिहारी के संबंध में, विकल्प नंबर एक। प्रश्न नंबर चौदह है देखिए, पुनर्जागरण का भारतीय साहित्य में पहला प्रतिफलन माइकेल मधुसूदन दत्त के बंगला काव्य मेघनाद वध अठारह सौ इकसठ को माना गया है। उपयुक्त कथन किस आलोचक का है? तो देखिए पुनर्जागरण से पूछा गया प्रश्न है। विकल्प हैं शुक्ल, द्विवेदी, रामकुमार वर्मा या रामस्वरूप चतुर्वेदी। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर चार, रामस्वरूप चतुर्वेदी। तो इसका जो उत्तर है कि देखिए रामस्वरूप चतुर्वेदी, विकल्प नंबर चार। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कली कौतुक के रचयिता कौन है? तो देखिए ये भी साधारण सा प्रश्न पूछा गया है, सिंपल प्रश्न पूछा गया कि रचनाओं के बारे में हमें थोड़ी सी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है कि किस कवि ने या किस लेखक ने कौन सी काव्यकृतियाँ लिखी हैं, उसकी प्रमुख प्रमुख हमें याद कर लेनी है, ठीक है। तो ये देखिए भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्र या फिर बालकृष्ण भट्ट। तो इनमें से जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर इसका होगा दो, प्रताप नारायण मिश्र की ये रचना है कली कौतुब। क्लियर है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, हिंसानल से शांत नहीं होता हिंसानल, उपयुक्त ध्येय वाक्य का संबंध किस काव्य रचना से है? कुरुक्षेत्र, जयद्रथवध, उन्मुक्त या फिर अशोक की चिंता। का जो सही उत्तर होगा उन्मुक्त। तो जो सियाराम शरण गुप्त की रचना है देखिए उन्मुक्त, ये 1940 में इन्होंने लिखा था। निराला जी पर बंग भाषा की काव्यशैली का प्रभाव समास में गुम्फित पदवल्लरी, क्रियापद के लोप आदि में स्पष्ट झलकता है। लाक्षणिक वैलक्षण्य लाने की प्रवृत्ति इनमें उतनी नहीं पाई जाती जितनी प्रसाद और पंत में। उपर्युक्त कथन किसका है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, रामस्वरूप चतुर्वेदी या फिर डॉक्टर नगेंद्र। तो देखिए विकल्प में वही आ रहे हैं जो जिनकी बात मैंने आपसे पहले कर ली थी। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है रामचंद्र शुक्ल। तो शुक्ल के इतिहास को जब आप पढ़ेंगे तो अंत में जो छायावाद वाला उनका जो भाग है वहाँ पर आपको ये निराला के बारे में जहाँ लिखा हुआ है वहाँ पर आपको ये चीज़ मिल जाएगी। रामचंद्र शुक्ल ने रहस्यवाद के मूल अर्थ में किस छायावादी कवि को सर्वाधिक प्रमुख माना है? तो ये वाली ये वाला प्रश्न भी हमें कहाँ पर मिल जाएगा? उसी पुस्तक में ही मिलेगा, हिंदी साहित्य के इतिहास में। तो इसका जो सही उत्तर है देखिए महादेवी वर्मा। क्लियर है। अगला प्रश्न है देखिए, राम की शक्ति पूजा की रचना कब हुई है? तो राम की शक्ति पूजा किसकी है? निराला की है, है ना। और रचना काल पूछा गया है कि कब है इसका, उन्नीस सौ चौंतीस, छत्तीस या फिर पैंतीस। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर तीन, उन्नीस सौ छत्तीस में राम की शक्ति पूजा लिखी गई है। तो चार स्तंभ हैं उन छायावाद के, उनकी प्रमुख रचनाओं के बारे में भी हमें जानकारी होनी चाहिए। कब उसका प्रकाशन हुआ, कौन उनकी महत्वपूर्ण पंक्तियां हैं, उसको भी पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, नई कविता के प्रथम अंक में निराला की किस कविता का अनेक कवियों द्वारा सामूहिक रूपांतर प्रकाशित हुआ था? तो देखिए नई कविता के प्रथम अंक में, तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर चार, जूही की कली। कौन सा प्रवासी लेखक मॉरिशस का नहीं है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए महात्म सिंह, विकल्प नंबर चार। अगला प्रश्न है, विलक्षण बात है कि आधुनिक गद्य साहित्य की परंपरा का प्रवर्तन नाटक से हुआ, उपयुक्त कथन किस इतिहासकार का है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल। तो देखिए शुक्ल से बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं, विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से किस उपन्यास में राम और काम का द्वंद्व चित्रित हुआ है? तो देखिए राम और काम, तो इसका जो सही उत्तर है देखिए मानस का हंस, जो अमृतलाल नागर का है, ठीक है, जो तुलसीदास के जीवन पर आधारित है, विकल्प नंबर तीन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से नुक्कड़ नाटक के विषय में क्या सही नहीं है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा कला के लिए कला, तो ये नाटक के विषय में, नुक्कड़ नाटक के विषय में सही नहीं है। क्लियर है। अगला प्रश्न आता है, जन्मना कवि प्रकृत्या घुमक्कड़ और विचारतः मूल विचारतः मूलतः मार्क्सवादी। कविता के लिए कोई भी विषय हो सकता है, घुमक्कड़ ऐसे कि कभी यहाँ कभी वहाँ, मूलतः मार्क्सवादी किंतु वे उसके बाहर भी झांक लेते हैं। बच्चन सिंह का उपयुक्त कथन किस कवि के विषय में है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर चार, नागार्जुन। निम्नलिखित में से किस कवि का संबंध नवगीत विधा से नहीं है? तो देखिए नवगीत विधा से जो नहीं है वो है गिरिधर राठी। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है देखिए, कहानी इतिवृत्त ही तो है, यानी उसमें स्थिति से स्थित स्थित्यंतर अर्थात जीवन गति होनी चाहिए। काल का कुछ स्पंदन, कुछ तनाव अनुभव हो, वही तो कहानी का रस है। कहानी के विषय में उपयुक्त विचार किस लेखक के हैं?
तो देखिए बहुत सारी पंक्तियाँ एग्जाम में पूछी गई थी, इन पंक्तियों को याद करना भी बहुत ज़रूरी है, कहानी के संबंध में या उपन्यास के संबंध में, नाटक के संबंध में, ठीक है। तो दूसरी जो हमारी इकाई है वहाँ पर ये सारी चीज़ें कवरअप हो जाएंगी। इसका जो सही उत्तर होगा देखिए जैनेन्द्र कुमार। तो जैनेन्द्र ने कहा था कहानी के संबंध में, विकल्प नंबर एक। अगला प्रश्न है देखिए, यशपाल के उपन्यास झूठा सच में दौलतराम आज़ाद किस राजनीतिक दल का सदस्य था? तो देखिए जो दौलतराम आज़ाद था वो था कम्युनिस्ट पार्टी का, ठीक है। झूठा सच उपन्यास के बारे में हमने पढ़ा है, तो वहाँ पर हम देखेंगे कि जो दौलतराम आज़ाद था वो कम्युनिस्ट पार्टी से था। अगला प्रश्न है देखिए, ये कहते हैं शुक्ल जी ने न तो भारत के रूढ़िवाद को स्वीकार किया न पश्चिमी व्यक्तित्ववाद को। उपयुक्त कथन किस लेखक का है? नंदुलारे वाजपेयी, रामविलास शर्मा या फिर नामवर सिंह या फिर नगेंद्र। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा रामविलास शर्मा, जो मार्क्सवादी साहित्यकार थे। क्लियर है। तो अगला प्रश्न है देखिए, किसी बात का टोटा होना पर उसे पूरा करने की इच्छा होती है, दुख होने पर उसे मिटाना चाहते हैं, यह स्वभाव है। उपयुक्त कथन किस निबंध से उद्धृत है? देखिए इसका जो सही उत्तर होगा कछुआ धर्म चंद्रधर शर्मा गुलेरी का जो निबंध है वहाँ से ये ली गई हैं। यही सच है कि कहानीकार कौन है? तो यही सच है, बहुत सिंपल प्रश्न पूछा गया है ये भी। तो इसकी जो लेखिका है देखिए वो है मन्नू भंडारी, विकल्प नंबर तीन। क्लियर है। अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित में से किस आलोचक का संबंध मार्क्सवाद से है? परशुराम चतुर्वेदी, रामचंद्र चतुर्वेदी या शिवदान सिंह चौहान। तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर तीन, शिवदान सिंह चौहान। नेक्स्ट है देखिए, यह मेरे जीवन का केवल अर्धसत्य है, मैंने केवल अपने बहिरंग जीवन का ही विवरण दिया है। जहां तक अंतरंग जीवन का प्रश्न है वह नितांत मेरा अपना है, आपको उसका संभागी बनाने की उदारता मुझ में नहीं है। तो ये किस आत्मकथाकार का वक्तव्य है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर दो, डॉक्टर नगेंद्र। निम्नलिखित जीवनी परक कृतियों में से कौन सी कृति रोमा रोला की है? इसका जो सही उत्तर होगा महात्मा गांधी विश्व के अद्वितीय पुरुष। क्लियर है, विकल्प नंबर तीन। अगला प्रश्न है देखिए, रस की प्रस्तुति के लिए तद्रुपता अनुसंधान शब्द का प्रयोग किस आचार्य ने किया? गुप्त, शंकुक, भटलोलट या फिर भटनायक। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा भटलोलट। आनंदवर्धन ने किसे ध्वनि की आत्मा कहा है? इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा विकल्प नंबर तीन। क्लियर है, रस ध्वनि। अगला प्रश्न है देखिए, आचार्य भरत ने काव्य दोषों की संख्या कितनी मानी है? तो इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर चार, दस। नेक्स्ट है, कॉलरिज की काव्य संबंधी धारणा का प्रमुख आधार क्या है? तो देखिए कॉलरिज का जो काव्य संबंधी धारणा का आधार था जैववादी सिद्धांत। ठीक है, तो उनका आधार क्या था? जैववादी सिद्धांत। नेक्स्ट आता है, काव्य भाषा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी मान्यता वर्ड्सवर्थ की नहीं है? तो देखिए काव्य में ग्रामीणों की दैनिक बोलचाल की भाषा प्रयुक्त हो, ये तो सही बात है। भाषा में मिथक और बिंबों का प्रयोग हो, तो ये बात विलियम वर्ड्सवर्थ ने नहीं कही है। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या है, बिल्कुल सही उत्तर होगा। नेक्स्ट आता है, जुंग के अनुसार पिता पर अधिकार जमाने की लड़की की अपनी माँ से प्रतिस्पर्धा को किस ग्रंथि के रूप में जाना जाता है? तो देखिए इसको कहते हैं इलेक्ट्रा ग्रंथि। तो विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। इश्क भरा है देख ले और जगत से दूर, एक अचंभा हमने देखा देहरी का नासूर। खुसरो की उपयुक्त पहेली से क्या अभिप्राय है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर है कुआं। तो कुएं के लिए उन्होंने ये बात कही है। नेक्स्ट प्रश्न है, बाली को सुपूत कपि कुल पुरहूत, रघुवीर जू को दूत भरी रूप विकराल को। उपयुक्त काव्य पंक्तियां किस रचनाकार की हैं? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर तीन, सेनापति की ये पंक्तियां हैं। जीवन मोह चाही को नीको, दरस परस दिन राती करती है कान्हा प्यारी पीको। उपयुक्त पंक्तियों में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस भाव की अभिव्यक्ति मानी है? तो देखिए इसमें जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने मानी है असूया भाव की भक्ति। क्लियर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। नेक्स्ट है, सुजान की उपेक्षा से विराग उत्पन्न होने के बाद रीतिकालीन कवि घनानंद वृंदावन जाकर किस संप्रदाय के वैष्णव हो गए थे? तो देखिए इस प्रश्न से एक प्रश्न अपने आप ही बन जाता है कि कवि जो घनानंद थे वो कहाँ चले गए थे? वृंदावन गए थे। फिर दूसरा बात यह है कि संप्रदाय में वैष्णव हो गए थे। दूसरा प्रश्न ये उठता है कि क्या हो गए थे, वो वैष्णव हो गए थे या शैव हो गए थे, तो ये भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन इसका जो यहाँ पर पूछा गया है कि किस संप्रदाय के वैष्णव हो गए थे, तो ये गए थे निम्बार्क संप्रदाय, ठीक है। फोर्टी फोर का देखिए क्या होगा, विकल्प नंबर दो होगा। क्लियर है। अगला प्रश्न है देखिए, अगर प्रेम खूंखार शेर है तो मैं उससे दूर ही रहूंगी, मैंने तो उसे गाय ही समझ रखा था, मैं प्रेम को संदेह के ऊपर समझती हूँ। ये पंक्तियाँ गोदान उपन्यास में किस पात्र द्वारा कही गई हैं? तो देखिए ये जो पंक्तियाँ हैं ये कही थी मालती ने। अगला प्रश्न है देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने प्रिय प्रवास के निम्नलिखित में से किस विशेषता का उल्लेख नहीं किया है? तो देखिए अधिकतर पदों में बड़े ढंग से हिंदी चाल पर चली चलती दिखाई पड़ती है, एक। दूसरा आता है कि इसकी कथावस्तु एक अच्छे प्रबंध के लिए पर्याप्त है, ठीक है। फिर यह काव्य अधिकतर भाव व्यंजनात्मक और वर्णनात्मक है। हिंदी के है, था, किया, दिया ऐसी दो एक क्रियाओं के भीतर ही सिमट कर रह जाना पड़ा है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर दो। तो इसका उल्लेख उन्होंने नहीं किया है क्योंकि इसकी जो कथावस्तु एक अच्छे प्रबंध के लिए इन्होंने पर्याप्त नहीं मानी है, ठीक है। नेक्स्ट आता है, सखी नील नभसर से उतरा या हंस आहा तरता तरता। तो उपयुक्त पंक्तियों में हंस किस अलंकार से संबद्ध है? क्लियर है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा रूपक अतिशयोक्ति, ठीक है, विकल्प नंबर तीन रूपक अतिशयोक्ति। अगला प्रश्न है, दोनों का हठ था दुर्निवार, दोनों ही थे विश्वासहीन, कामायनी की उपयुक्त पंक्ति से क्या आशय है? तो देखिए कामायनी से पूछा गया है, जो जयशंकर प्रसाद की रचना है, कि इन पंक्तियों का आशय पूछा गया है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए, देव और दानव दोनों हठी और विश्वासहीन थे। ठीक है, देव और दानव दोनों कैसे थे? हठी और विश्वासहीन थे। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, मैं नीर भरी दुख की बदरी महादेवी वर्मा के उपयुक्त गीत उनके किस काव्य संग्रह से संबंध है? तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा सांध्य गीत। तो ये पंक्तियां बहुत बार पूछी जाती है एग्जाम में, इसके बारे में भी जानकारी होना जरूरी है। सांध्य गीत से ही ली गई हैं। नेक्स्ट है, बैठे हुए सुखद आतप में मृग रोमंथन करते हैं, वन के जीव विवर से बाहर को विश्रब्ध विचरते हैं। उपयुक्त पंक्तियों में किसका वर्णन है? तो देखिए इसमें है रश्मि रथी में परशुराम आश्रम का। क्लियर है? तो जो रश्मि रथी है उसमें परशुराम के आश्रम का ये वर्णन इसमें देखने को मिलता है। अब तो हवा भी बुझ चुकी है और सारे इश्तिहार उतार लिए गए हैं जिनमें कल आदमी अकाल था। उपयुक्त पंक्तियां किस कवि की हैं? नागार्जुन, मुक्तिबोध, धूमिल या लीलाधर जगूड़ी? तो इसका सही उत्तर होगा सुदामा पांडे धूमिल, नक्सलबाड़ी से ली गई इनकी ये पंक्तियां हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में क्या तमस उपन्यास में सांप्रदायिक भावना के निर्माण में सहायक नहीं है? सांप्रदायिक पूर्वाग्रह, विभिन्न संप्रदायों का एक स्थान पर वास, वर्गीय पूर्वाग्रह, अतीत की गौरव गाथाएं। तो इसका जो सही उत्तर होगा विभिन्न संप्रदायों का एक स्थान पर वास। ठीक है, तो ये क्या है? सांप्रदायिक भावना के निर्माण में सहायक नहीं है। तीसरी कसम कहानी में गाड़ीवान ने कौन सा सामान न लादने की कसम नहीं खाई? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए दुल्हन की डोली, विकल्प नंबर दो। क्या स्त्री होना कोई पाप है? उपयुक्त संवाद किस कहानी से संबद्ध है? दुलाई वाली, आकाशदीप या फिर लाल पान की बेगम? तो देखिए ये जो पंक्तियां कही गई हैं ये है आकाशदीप की। ठीक है, जो जयशंकर प्रसाद की कहानी है आकाशदीप। क्लियर है? नेक्स्ट है, बच्चन सिंह सिहर सा गया और उसके हाथों की अभ्यस्त निठुराई को जैसे किसी मानवीय कोमलता ने धीरे से छू लिया। उपयुक्त कथन किस कहानी का है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए राजा निर्वंशिया, कमलेश्वर की जो कहानी है राजा निर्वंशिया, उसकी ये पंक्तियां ली गई हैं। तो यहाँ से दूसरा प्रश्न इस तरीके से भी बन सकता है कि जो बच्चन सिंह है वो किस कहानी का पात्र है? राजा निर्वंशिया। नेक्स्ट प्रश्न क्या है देख लेते हैं। तुम कनक किरण के अंतराल में लुक छिप कर चलते हो क्यों, हे लाज भरे सौंदर्य, बता दो मौन बने रहते हो क्यों? तो उपयुक्त जो गीत पंक्तियां हैं जयशंकर प्रसाद की किस रचना से संबंधित हैं? इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है चंद्रगुप्त मौर्य। नेक्स्ट है, मर्यादा मत तोड़ो तोड़ी हुई मर्यादा, कुचले हुए अजगर सी गुंजलिका में कौरव वंश को लपेट कर सूखी लकड़ी सा तोड़ डालेगी। अंधा युग का उपयुक्त संवाद किसका है? तो देखिए अंधा युग बहुत महत्वपूर्ण नाटक है धर्मवीर भारती का। बहुत बार इससे प्रश्न पूछा जाता है, या तो इसके जो पात्र हैं उनके कथनों से पूछा जाता है, है ना, जैसे ये यहाँ पर दिया भी है संवाद, या फिर उसके जितने भी जो नाटकों के भाग हैं उनको क्रम वाइज रखने को कहा जाता है। तो यहाँ पर संवाद पूछा गया है कि मर्यादा मत तोड़ो किसका है, तो ये जो संवाद है देखिए ये है विदुर का। ठीक है, विदुर क्या हमेशा जो नीति की बात करता है। अगला प्रश्न है देखिए, हिंदी रंगमंच को हिंदी भाषी प्रदेश के सांस्कृतिक पूर्तियों और आकांक्षाओं का प्रतिनिधित्व करना होगा, रंगों और राशियों के हमारे विवेक को व्यक्त करना होगा। उपयुक्त कथन निम्नलिखित में से किस नाटक की भूमिका से संबद्ध है? तो इसका जो सही उत्तर है देखिए, आषाढ़ का एक दिन, तो उसकी नाटक की भूमिका से ये संबंधित है। आषाढ़ के एक दिन की भूमिका में ये लिखा गया है। क्लियर है? तो आषाढ़ का एक दिन किसका है? मोहन राकेश का नाटक है ये। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं हम क्या है। नेक्स्ट है, नामवर सिंह ने संस्कृति और सौंदर्य निबंध में हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा रचित अशोक के फूल की रचना का उद्देश्य निम्नलिखित में से किसे माना है? प्रकृति वर्णन, संस्कृति की मिश्रता को उजागर करना, या फिर आर्य संस्कृति की शुद्धता के अहंकार पर चोट, या फिर सामासिक सांस्कृतिक संस्कृति को प्रोत्साहन। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर तीन, आर्य संस्कृति की शुद्धता को की अहंकार पर चोट करना। ठीक है, नेक्स्ट है, इस समय तो भारतीय पुरुष जैसे अपने मनोरंजन के लिए रंग बिरंगे पक्षी पाल लेता है, उपयोग के लिए गाय और घोड़ा पाल लेता है, उसी प्रकार वह एक स्त्री को पालता है तथा पालित पशु पक्षियों के समान ही वह उसके शरीर और मन पर अधिकार समझता है। उपयुक्त कथन किसका है? महादेवी वर्मा, प्रभा खेतान, अनामिका या फिर मैत्रेयी पुष्पा। तो ये जो पंक्तियां हैं ये हैं महादेवी वर्मा की। नेक्स्ट है, मन्नू भंडारी अपनी आत्मकथा में आपका बंटी उपन्यास की विभिन्न समीक्षाओं में किस पक्ष को उपेक्षित मानती हैं? तो वो मानती हैं विकल्प नंबर चार देखिए, मुख्य स्त्री पात्र स्त्रीत्व को। ठीक है, ये है। बहुत सारे स्टूडेंट्स बाल मनोवैज्ञानिक पक्ष की ओर जाएंगे, लेकिन प्रश्न को सही तरीके से समझना है कि आपका बंटी उपन्यास की विभिन्न समक्ष समीक्षाओं में किस पक्ष को उपेक्षित मानती हैं। तो मुख्य जो स्त्री पात्र का स्त्रीत्व है उसको उपेक्षित मानती हैं। नेक्स्ट है, गांधीवाद के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? इसके पीछे मार्क्सवाद के समान व्यवस्थित शास्त्रीय अध्ययन नहीं है, इसका तर्क, इसका आधार तर्क नहीं सहानुभूति है, इसमें विचार स्वतंत्रता का अभाव है, इसके विचारों का स्रोत दैनिक साधना है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा इसमें विचार स्वतंत्रता का क्या है, अभाव है, विकल्प नंबर तीन। अगला प्रश्न है, रामचंद्र शुक्ल के अनुसार रहीम के बारे में कौन सी बातें सही हैं? संस्कृत, अरबी और फारसी के पूर्ण विद्वान थे। हिंदी काव्य के उतने मर्मज्ञ कवि नहीं थे जितने फारसी के। उनकी दानशीलता हृदय की सच्ची प्रेरणा के रूप में थी। उनकी सभी उनकी सभा विद्वान और कवियों से भरी रहती थी। जब इनसे कोई कुछ मांगने आता तब भी उन्हें अपना दरिद्रता का अनुभव नहीं होता था। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार, ए, सी और डी। ए में देखिए संस्कृत और अरबी, संस्कृत, अरबी और फारसी के ये क्या थे, पूर्ण विद्वान थे। उसके बाद सी है देखिए उनकी दानशीलता और हृदय की सच्ची प्रेरणा के रूप में थी। दानशीलता उनकी क्या थी, हृदय की सच्ची प्रेरणा के रूप में थी। और डी में देखिए क्या है, उनकी सभा विद्वानों और कवियों से सदा भरी रहती थी। क्लियर है, शुक्ल के अनुसार ये बातें कही गई हैं। नेक्स्ट आता है, तोरी माननी ते हियो फिरे मोहिनी मान, प्रेमदेव की छवि ही लखी भय मियाँ रस खान। शुक्ल के अनुसार उपयुक्त दोहे से प्रमाणित क्या होता है? तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल से बहुत सारे प्रश्न पूछे गए हैं, है ना, तो इसलिए शुक्ल के इतिहास को पढ़ना जरूरी है। रसखान किसी स्त्री पर आसक्त थे, स्त्री मानवती थी और रसखान का अनादर करती थी। रसखान स्वयं को प्रेम का मानदंड मानते थे, या फिर रसखान को भास हुआ कि जिस पर गोपियां मरती हैं उसी पर ध्यान लगाया जाए। रसखान मोहिनी का मानमर्दन करना चाहते थे। तो विकल्प में से सही आपने उत्तर पहचानना है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर दो, ए, बी और डी। तो ए, बी और डी में देखिए क्या है, रसखान किसी स्त्री पर आसक्त थे, बिल्कुल ठीक बात है। बी में क्या है, स्त्री मानवती थी और रसखान का अनादर करती थी, ठीक है। उसके बाद डी में देखिए क्या है, रसखान को भास हुआ कि जिस पर गोपियां मरती हैं उसी पर ध्यान लगाया जाए, अर्थात ईश्वर पर ध्यान लगाया जाए, ना कि किसी एक स्त्री पर। क्लियर है, तो ए, बी और डी इसका क्या है, बिल्कुल करेक्ट आंसर होंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी रचनाएं केशवदास की हैं? रसिक प्रिया, अनुप्रास विनोद, विज्ञान गीता, गीता या फिर रस सागर। तो इसमें जो सही उत्तर होगा देखिए ए और सी, ठीक है, रसिक प्रिया और विज्ञान गीता। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, महावीर प्रसाद द्विवेदी की निम्नलिखित रचनाओं में से आलोचना विधा की रचनाएं कौन सी हैं? कालिदास की निरंकुशता, कविता विलाप या फिर कुमार संभव सार। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर चार, कालिदास की निरंकुशता, कालिदास और उनकी कविता। नेक्स्ट प्रश्न है, लाला श्रीनिवास दास ने निम्नलिखित में से किन विधाओं में लिखा है? तो श्रीनिवास दास ने लिखे हैं नाटक और उपन्यास, कविता और आलोचना इन्होंने नहीं लिखी है। नेक्स्ट प्रश्न है, अभिनव गुप्त के अनुसार मानव मन में वासना रूप में स्थित स्थायी भाव का स्थानीकरण होता है। स्थानीकरण के लिए भोजकत्व व्यापार अनिवार्य है। स्थानीकरण की अवस्था में प्रेक्षक स्व पर के बंधन से छूट जाता है। स्थानीकरण की अवस्था में प्रेक्षक को लौकिक संबंधों का बोध रहता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ए और सी, विकल्प नंबर तीन, मानव मन में वासना रूप में स्थित स्थायी भाव का स्थानीकरण होता है और इसकी अवस्था में प्रेक्षक स्व और पर के बंधन से क्या हो जाता है, छूट जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन कौन से कवि उत्तर छायावाद से संबद्ध हैं? रामनरेश त्रिपाठी, रामेश्वर शुक्ल अंचल, बालकृष्ण शर्मा नवीन या फिर भारत भूषण अग्रवाल। तो जो रामेश्वर शुक्ल अंचल और बालकृष्ण शर्मा नवीन है, देखिए ये हैं उत्तर छायावाद से संबद्ध। ये भीष्म साहनी के नाटकों की कौन सी विशेषताएं हैं? तो भारतीय नारी की पीड़ा का प्रभावी प्रस्तुतिकरण, भारतीय संस्कृति की पुनरुत्थानवादी अभिव्यक्ति, मध्यकालीन धर्मांधता, अनाचार तथा तानाशाही की सामयिक संगति, सांप्रदायिक एकता और राष्ट्रीय अखंडता की अभिव्यक्ति। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर दो, ए और सी, भारतीय नारी की पीड़ा का प्रभावी प्रस्तुतिकरण और मध्यकालीन धर्मांधता, अनाचार तथा तानाशाही की सामयिक संगति। तो ये भीष्म साहनी के नाटकों की विशेषताएं हैं, ए और सी। नेक्स्ट है देखिए, गैंगरिंग कहानी की मालती बचपन में कैसी लड़की थी? सरल और शांत थी, उद्धत चंचल, पुस्तकें पढ़ने की शौकीन या फिर चोरी से क्लास से भागने वाली लड़की। बी और डी देखिए, उद्धत और चंचल लड़की थी और साथ ही साथ चोरी से क्लास से भागने वाली वो लड़की थी। बी और डी क्या है इसका सही उत्तर होगा। उसके बाद आता है निम्नलिखित में से कौन सी रचनाएं भारतीय प्रशासन व्यवस्था पर सटीक व्यंग्य करती हैं? भोलाराम का जीव, सिक्का बदल गया है, जामुन का पेड़ या फिर पिता। तो देखिए भोलाराम का जीव और जामुन का जो पेड़ है वो क्या है, भारतीय प्रशासन व्यवस्था पर सटीक व्यंग्य करती हैं। ए और सी इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, रचनाओं को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित करना है, ठीक है। तो जो प्राकृत प्रकाश है देखिए ये किसका है, वररुचि का है। श्रावकाचार किसकी है, देवसेन की है। प्रबंध चिंतामणि, तो प्रबंध चिंतामणि जो है देखिए ये है जैनाचार्य मेरुतुंग का। कुमारपाल प्रतिबोध किसका है, सोमप्रभ सूरी का है। तो विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा, सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, ये भी मेल करने के लिए ही आया है। काव्य प्रकाश, फिर रसराज, रसविलास, रस सारांश। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ए इसका सही आंसर होगा, क्योंकि जो काव्य प्रकाश है देखिए वो किसकी है, चिंतामणि की है, जबकि रसराज जो है वो मतिराम की है, रसविलास देव की ही, और जो रस सारांश है देखिए वो किसका है, भिखारी दास का है। नेक्स्ट है मिलान के लिए ही कथनों से सुमिलित करना है। देखिए दंडी, भामा, वामन और फिर आया है क्षेमेंद्र। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार। तो दंडी क्या कहते हैं देखिए, दंडी का है शरीरम ताप दिष्ठात व्यवच्छिन्न पदावली, मतलब ए के साथ क्या है, बी है। तो इस तरीके से आपने इनका मिलान करना है। नेक्स्ट देखिए, तो देखिए मैं बकता नहीं हूँ, कविताएं ईजाद करता हूँ गाली, ठीक है। तो ये किसकी है, ये है श्रीकांत वर्मा की। तो सतहत्तर का क्या होगा, तीन, ठीक है। तो आप इसको मैच कर लीजिएगा, पहला मैंने आपको बता दिया है कि विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, सही होगा। फिर आता है कि निम्नलिखित काव्य रचनाओं को उनके प्रश्न प्रकाशन काल से सुमिलित कीजिए। तो देखिए प्रकाशन काल से इनको सुमिलित करने को कहा गया है।
जूही की कली, तो जूही की कली कब लिखी थी? 16 में, ठीक है। तो 1916 कहाँ है देखिए, ए के साथ यहाँ पर तीन होगा, विकल्प नंबर दो इसका सही होगा, ठीक है। भारत भारती कब लिखा था? ये 1912 में, जबकि प्रिय प्रवास 1914 में और प्रथम रश्मि कब लिखा था? 1919 में। नेक्स्ट देखिए अनामदास का पोथा, तो अनामदास का पोथा किसके है, साथ है? औपनिवेशिक काल काली की ये रचना है। क्लियर है। ए के साथ यहाँ पर दो होगा देखिए, तो विकल्प नंबर चार इसका क्या होगा? सही होगा, ठीक है। सेवेंटी नाइन का देखिए क्या है, चार होगा। और पुनर्नवा, पुनर्नवा में क्या है, चौथी शताब्दी का है इसमें, ठीक है, चौथी शताब्दी का समय है। जबकि जो बाणभट्ट की आत्मकथा है देखिए छठवीं और सातवीं शताब्दी का है, और चारुचंद्र लेख जो है वो है बारहवीं और तेरहवीं शताब्दी। नेक्स्ट आता है इसमें पेरी इप्सुस, तो ये किसकी है? ये है लोजाइनस की। ए के साथ देखिए जहाँ पर चार है तो इसका भी चार होगा उत्तर, ठीक है। द सेक्रेड वुड किसकी है फिर? टी एस इलियट की। पोइटिक्स किसका है? अरस्तु का है, जबकि बायोग्राफी लिटरेरिया जो है कॉलरिज की है। नेक्स्ट आता है जो लोकमंची रूपों का प्रचलन की प्रमुखता के आधार पर प्रांतों से सुमेलित करने कि कौन सा लोक जो मंच है, लोकनाट्य है एक तरीके से, वो किस राज्य का है। तो देखिए सांग कहाँ का है? यह है हरियाणा का। ए के साथ यहाँ पर तीन होगा, ठीक है। और विदेशिया, तो विदेशिया किसका है? देखिए यह है बिहार का, ठीक है। तो मतलब कि विकल्प नंबर दो देखिए, तीन चार एक और दो। माच कहाँ का है फिर? मध्य प्रदेश का, और जबकि जो ख्याल है वो राजस्थान। क्लियर है। नेक्स्ट आता है निम्नलिखित संस्थाओं को उनके प्रवर्तकों के साथ सुमेलित कीजिए। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक। देखिए ब्रह्म समाज किसके साथ था? राजा राम मोहन राय। और प्रार्थना समाज ये किसके साथ है? प्रार्थना समाज महादेव गोविंद रानाडे, ठीक है। Theosophical society Annie Besant, Satyashodhak Samaj Mahatma Phule. Clear है, विकल्प नंबर एक, ठीक है। मोहन राकेश की डायरी, तो देखिए ये कब लिखी थी उन्होंने? उन्नीस सौ पचासी, ठीक है। ए के साथ देखिए क्या है, चार है, ठीक है ना। ए के साथ क्या है, चार है, विकल्प नंबर तीन देखिए। उसके बाद डायरी के कुछ पन्ने उन्नीस सौ चालीस, मेरी कॉलेज डायरी, तो ये कब है, उन्नीस सौ अट्ठावन, जबकि एक कार्यकर्ता की डायरी डायरी ये कब है, उन्नीस सौ बहत्तर। क्लियर है। नेक्स्ट आता है देखिए जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित रचनाकारों का सही अनुक्रम क्या है। तो देखिए जन्मकाल के अनुसार रचनाकारों का काल पूछा गया है। केशवदास तो पंद्रह सौ पचपन, बिहारी पंद्रह सौ पचानवे, मतीराम सोलह सौ सत्रह, घनन सोलह सौ नवासी। तो ए इसका क्या होगा, बिल्कुल सही उत्तर होगा विकल्प नंबर एक। क्लियर है। उसके बाद आता है देखिए अगला प्रश्न, जन्मकाल के अनुसार निम्नलिखित रचनाकारों का सही अनुक्रम। तो जायसी, सूर, तुलसी या फिर रहीम। तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, सही होगा। सूरदास चौदह सौ अठहत्तर में थे, जायसी जो चौदह सौ बानवे में, तुलसीदास का बाय पंद्रह सौ बत्तीस में, रहीम फिर उसके बाद पंद्रह सौ तिरपन में। क्लियर है। नेक्स्ट आता है फिर प्रकाशन काल की दृष्टि से सुरेंद्र वर्मा की जो नाटकों है उनका सही अनुक्रम क्या है।
तो देखिए ये वाले प्रश्न हमने अपनी पीछे वाली सीरीज में भी कर लिए थे। तो इसमें जो सही होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर तीन, द्रौपदी, आठवां सर्ग, शकुंतला की अंगूठी और रथी का कंगन। क्लियर है। नेक्स्ट आता है देखिए निम्नलिखित उपन्यासकारों का प्रकाशन काल की दृष्टि से सही अनुक्रम क्या है। तो इसका भी जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर तीन, गरम राख, भूले बिसरे चित्र, टेराकोटा और मानस का हंस। तो यह है इसका सही उत्तर। नेक्स्ट है स्मृतिकण, लीक अलीक, वन तुलसी की गंध या फिर हम हशमत। तो 88 का देखिए क्या होगा, 88 का है विकल्प नंबर चार, स्मृतिकण, हम हशमत, लीक अलीक और वन तुलसी की गंध। फिर आता है रचनाकाल की दृष्टि से निम्नलिखित रचनाओं का सही अनुक्रम क्या है। तो देखिए इसमें जो सही अनुक्रम होगा नाट्यशास्त्र, काव्यालंकार, ध्वन्यालोक, साहित्य दर्पण। तो ये वाले प्रश्न मैं जल्दी जल्दी इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि ये हमने अपने पीछे वाले जो Mock Test पाँच था वहाँ पर इनको कर लिया है। क्लियर है। अगला प्रश्न है देखिए जो स्थापना और तर्क वाले हैं। हालांकि पहले ये वाले प्रश्न बहुत ज़्यादा पूछे जाते थे लेकिन अब इनको कम पूछा जाता है, मैक्सिमम पाँच ही प्रश्न इससे पूछे जाते हैं। कि कविता केवल वस्तुओं के ही रंग रूप में सौंदर्य की छटा नहीं दिखाती, प्रत्युत कर्म और मनोवृत्ति के सौंदर्य के भी अत्यंत मार्मिक दृश्य सामने लाती है। ये स्थापना है। तर्क देखिए इसका क्या है आगे, यह विकसित कमल के सौंदर्य का चित्रण तो करती है पर शव नोचते कुत्तों की विभत्स व्यापार की झलक नहीं दिखाती, क्योंकि विभत्स व्यापार का चित्रण शास्त्रानुमोदित नहीं है। तो विकल्प नंबर एक है देखिए वो सही होगा, क्योंकि पहली जो चीज़ है वो तो सही है, लेकिन दूसरी चीज़ ये कहते हैं कि जो कविता है वो क्या है कि कोमल सौंदर्य का चित्रण तो करती है पर जो शव नोचते कुत्ते हैं उनके विभत्स व्यापार की झलक नहीं दिखाती। ऐसा नहीं है, काव्य क्या है वो सब चीज़ों को दिखाता है। तो विकल्प नंबर एक क्या है इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, कविता का अंतिम लक्ष्य जगत के मार्मिक पक्षों का प्रत्यक्षीकरण करके उनके साथ मनुष्य हृदय का सामंजस्य स्थापन है। ठीक है, उसके बाद तर्क क्या कहते हैं, केवल मनोरंजन करना कविता का उद्देश्य नहीं है। क्लियर है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर क्या होगा कि ये दोनों जो स्थापना और तर्क हैं सही हैं। ये देखिए 19वीं शताब्दी का नवजागरण भक्तिकालीन लोकचारण से भिन्न इस बात में है कि वह उपनिवेशवादी दौर की उपज है। ये स्थापना है। तर्क कहते हैं कि उनकी ऐतिहासिक अंतर्वस्तु एक समान है। तो देखिए इसका जो सही उत्तर होगा, देखिए पहली बात तो सही कह रहे हैं स्थापना, लेकिन जो तर्क है इसका ये इसके साथ मैच नहीं हो रहा है, तो इसलिए ए सही है जबकि आर क्या है इसमें गलत है। बिंबवाद में शब्दों की कम खर्ची, भाषा के समास गुण, कम से कम शब्दों के प्रयोग से अधिकाधिक अर्थ व्यंजना को महत्व दिया गया है। बिंबवाद के समर्थकों का मानना था कि विषय का स्पाट और प्रत्यक्ष निरूपण किया जाना चाहिए। विकल्प नंबर एक, पहला तो सही है लेकिन दूसरा क्या है ये गलत है, क्योंकि बिंबवाद के समर्थकों का मानना था कि विषय का स्पाट और प्रत्यक्ष निरूपण किया जाना चाहिए, तो ऐसा इसमें नहीं था, तो दूसरी चीज़ क्या है इसमें गलत है। ये कला का आस्वाद युग निरपेक्ष नहीं होता।
शाश्वता का गुण कालजयी कलाकृतियों में सहज अंतर्भूत नहीं होता। ये दोनों ही क्या है, गलत हैं। कला आस्वाद युग निरपेक्ष नहीं होती है, कला क्या है, स्वाद युग निरपेक्ष होती है। ठीक है, तो दोनों क्या हैं इसमें से ये गलत हैं, ए और आर. नेक्स्ट है जो आखिरी प्रश्न है हमारा, क्योंकि इसके बाद जो प्रश्न है देखिए वो हमारे जो पैराग्राफ वाले हैं उनको हम यहाँ पर नहीं ले पाएंगे। ठीक है, तो आखिरी प्रश्न देख लेते हैं। यूरोपीय साहित्य मीमांसा में कल्पना को बहुत प्रधानता दी गई और इसका तर्क है कि कल्पना काव्य का अनिवार्य साध्य है। तो देखिए इसमें भी क्या है, जो पहली चीज़ है वो सही है और दूसरी क्या है, गलत है। विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। ये था दोस्तों 2019 जून में हुआ हिंदी का एग्ज़ाम। अगर डिस्कशन में मुझसे कुछ त्रुटियां हो गई हों तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना न भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, शुक्रिया।